क्या आपको वो वक्त याद है जब internet टेलिफोन लाइन से connected होता था और internet connection की speed भी पहुँट slow होती थी टेलिफोन लाइन से internet पे कोई movie देखनी हो या information डाउन्लोड करनी है तो loading में कितना time जाता था पर अभी के वक्त में Wi-Fi की वज़े से internet access बहुट speedy हो गया है और एक दिन Wi-Fi access में problem हो जाए तो इंसान सर पे घर उठा लेता है तो जो लोग net के थुरू काम करते है तो उनको Wi-Fi नहीं होने से काफी परेशानी होगी Wi-Fi fast speed में चलता है और charges भी affordable होते हैं सब के लिए हो सकता है कि आप मेंसे कई लोग हमारे ये वीडियो Wi-Fi connect करके ही देख रहे हैं पर क्या आपने सोचा है कि ये Wi-Fi work कैसे करता है अब Wi-Fi हमारे daily life का इतना important हिस्सा बन गया है तो ये तो पता होना चाहिए ना कि आखिर Wi-Fi आया कहां से और इसका invention कब और कैसे हुआ तो आज हम आपको इस वीडियो द्वारा Wi-Fi की जानकारी बताएंगे लेकिन अब आगे बढ़ने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आसकाई गुरू को सब्सक्राइब करना नाम खुले Year 1970 में Electrical Engineer Dr. John O. Sullivan और उनकी टीम स्पेस में Radio Signals Detect कर रहे थे तब ही उन लोगों को Complex Equation मिला Fast Fourier Transforms नाम था उसका लेकिन इस Equation पर से उनको कोई खास जानकारी नहीं मिली 20 साल बात Dr. John और उनकी टीम ने Decide किया कि हम Wireless Networking को चान्स देते हैं बहुत से Experiment करने के बाद उन लोग ने Fast Fourier Transforms Equation को Data Equation के सथ मिक्स किया और इस वज़े से Wi-Fi का Base Form हुआ फिर Year 1996 में उस Original Base को और थूरा डेवलप किया गया और Finally 1997 में Code को Crack करके First Version क्रियेट किया था जिससे आप सब अभी Wi-Fi नाम से जानते हैं वो नाम इसे मिला कैसे? तो Dr. John की टीम ने Market की जानकारी ली और ऐसे लोगों की Help और Research से इसे Wi-Fi नाम दिया गया Wi-Fi का Original नाम Hi-Fi था इसका मतलब High Fidelity है High Fidelity Technical Term है High Quality Audio Technology के लिए इस तरह से Wi-Fi में High Speed Connectivity के कारण ये नाम मिला है Wi-Fi Radio Waves यूज़ करता है जिससे Router में Data Transmit होता है और ये Radio Waves की Frequency GHz में Measure होती है Wi-Fi Router में 2.4 या फिर 5 GHz की Frequency यूज़ होती है और इस वज़े से आपके फोन में Data Fast Speed से Transfer होता है तो इस तरह Wi-Fi का Invention हुआ है और वो हमारे लिए Fast Speed Internet का काम करता है और Wi-Fi के Wave Lens हमारे Body के लिए हामफुल नहीं है हमें High Speed Free Net Engineer Dr. John O. Sullivan और उनकी टीम के efforts की वर्ज़े से ही मिला है तो अगर इस से जुड़ी आपके पास और भी कुछ जानकारी है तो हमें comment section में सरूर बताए और अगर आप सबको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक, शेर और सब्सक्राइब सरूर करें और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तो धन्यवाद